नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि x square minus three x plus one zero के इक्वल है तो x square plus x plus one by x plus one by x square का मान ज्ञात कीजिए। देखिए x square minus three x plus one किसके इक्वल है, ज़ीरो के, ठीक है। पूरी इक्वेशन को x से डिवाइड करिए, तो जब मैं x से डिवाइड करूँगा तो एक x cancel हो जाएगा, तो बचेगा क्या, x माइनस में डिवाइड किया यहाँ से x से, तो x से x कैंसिल होगा तो आएगा क्या, थ्री, और यहाँ से डिवाइड में x। राइट हैंड साइड में ज़ीरो बाई एक्स कितना होता है, ज़ीरो। मैंने पूरी इक्वेशन को x से डिवाइड कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए थ्री को राइट हैंड साइड में लेके जाइए तो प्लस हो जाएगा, तो x जमा एक बटे x बराबर किसके आ जाएगा, थ्री के, ठीक है। इस इक्वेशन को रीअरेंज करता हूँ मैं, x plus one by x एक तरह थोड़ा आगे कर लिया, ठीक है ना, और x square plus one by x square ये एक साथ कर लिया, ठीक है। इसकी वैल्यू हमने निकाल ली, कितनी आई है, थ्री, इसकी वैल्यू और निकालनी है, ठीक है। तो अगर हमारे पास इसकी वैल्यू हो x plus one by x, ठीक है, कुछ भी हो, तो x स्क्वायर की x square plus one by x square की डायरेक्ट वैल्यू क्या होती है, टी स्क्वायर, ठीक है, माइनस का टू, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। इस टाइप के क्वेश्चन और इससे पहले जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया था, इस टाइप के क्वेश्चन सोल्व करने के लिए डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। तो t की वैल्यू क्या है, जो ये है, तो t का स्क्वायर यानी nine, nine minus two seven, ठीक है। अब इसकी वैल्यू हम पहले निकाल चुके हैं, थ्री है, और इसकी वैल्यू अब निकालिए सेवन, पूरे की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री प्लस सेवन टेन, यानी दस हमारा आंसर आ गया। Option A is the right answer.